Army में कुछ दिन ऐसे होते हैं जब आपको लगता है कि आप मरने वाले हैं, पर आप इंतज़ार करने के सिवाय कुछ नहीं कर सकते। और जब आप उस दिन नहीं मरते तो आपको लगता है कि शायद भगवान भूल गए और अगले दिन उनको याद आ ही जाएगा। पर अगले दिन अगले दिन फिर आपकी किस्मत अच्छी होती है, आपको पता भी नहीं चलता और अचानक से आप अपनी मौत की दुआ कर रहे होते हैं, क्योंकि वो रोज रोज का इंतजार सहा नहीं जाता। मेरा एक दोस्त था करण, अच्छा बंदा था। मेरे घर से थोड़ी ही दूर पर उसका घर था, गाजियाबाद। ज़्यादा लोग नहीं थे वहाँ गाजियाबाद से शायद, इसलिए हमारी दोस्ती काफ़ी जल्दी हुई थी। एक दिन हम पेट्रोलिंग पर थे, रोज़ की तरह। धूप सीधा आंखों में पड़ रही थी, जिस वजह से कुछ सौ डेढ़ सौ मीटर तक ही दिखाई दे रहा था। चलते चलते करण ने मुझसे सिगरेट मांगी। मैं रुका और जेब से निकालते हुए वो सिगरेट का पैकेट नीचे गिर गया। मैं झुका और अचानक से मुझे एक आवाज़ सुनाई दी। मैं उठा और मैंने देखा कि करण वो मेरी तरफ ही देख रहा था और अचानक से उसके माथे से खून निकलने लगा। शायद उसके सर में गोली लगी थी और और वो गिर गया। मैं बहुत जोर से चिल्लाया। फिर अचानक से हर तरफ से गोलियां चलने लगी। मैंने भागकर एक गाड़ी का कवर लिया, पलटकर मैंने भी उनका फायरिंग करी, पर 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 मैं करण के बारे में सोचना बंद नहीं कर पा रहा था। एक सिगरेट पिलाया। अगर उस टाइम उसने मुझसे सिगरेट नहीं मांगी होती तो शायद मैं आज आपके बीच नहीं होता। एक तरह से करण ने मेरी जान बचाई है, जिसके लिए मैं हमेशा उसका एहसानमंद रहूंगा, हमेशा।